स्पिती ममी मौंक्स मनेस्ट्री स्पिती घाटी असीम अध्भुत और निर्जन हिमाचल प्रदेश का ये सूबा कभी पश्चिमी तिब्बत के सामराजिका हिस्सा था हिमाले की गोद में बसे स्पिती तक पहुँच पाना लगभग नामुम्किन है मगर एक हजार साल पहले प्राचीन व्यापार मार्ग पर उचे दर्रों के बीच बहुत धर्म पहुँचा और ये है इसकी एक बड़ी मशहूर इमारत की गोमपा घाटी का सबसे बड़ा मठ जिसकी उचाई 13500 फीट से भी ज्यादा है सदियों तक कुदरत के तत्वों और प्राकृतिक आपदाओं का सामना करने के बावजूद की मठ आज भी सीनाता ने खड़ा है आस्मान छूती ये इमारत पहचान है बौद्धमत की शाश्वतता की आस्था और रहस्य का अनूठा संगम लेकिन लगभग 40 साल पहले जमीन में दबे एक राज ने पूरी स्पिति को दहला दिया और यहां की शांती और सुकून पर मानो ग्रहन लग गया प्रकृती का कहर बर्पा सन 1975 के भूकंप ने इलाके में तबाही मचा दी लेकिन ये तबाही साथ लाई एक अनूखी खोज सेना के एक जवान की देखरेख में मल्बा हटाने का काम जारी था ये इलाका एक प्राचीन गाउं के पास ही था खुदाई करते समय उन्हें कुछ मिला जिसने सब को चौका दिया एक इंसान के अवशेश एक संरक्षित ममी करीब 500 साल पुरानी सवाल उठा वो शक्स कौन था और लाश सड़ी क्यों नहीं क्या वहां और भी ममीज थी करीब 1000 साल पहले बौध धर्म तिबबच से स्पिती घाटी पहुँचा इस घाटी के कई मठों से धर्म का प्रचार प्रसार हुआ आज यहां भारत का सबसे पुराना बौध समुदाई रहता है की गोमपा में एक नया दिन शुरू हुआ कड़कडाती ठंड में ने भिक्षू का स्वागत किया मगर ये बड़े साहसी भिक्षू हैं और सर्दियों के मौसम में भी ये शून्य से 30 डिग्री नीचे तक के तापमान का भी सामना करते हैं वरिष्ट भिक्षू को लामा कहते हैं जो अभी मंत्रों चारण कर रहे हैं बौध लेक पाली भाषा में लिखे गए थे जिनका अनुवाद विध्वान भिक्षू ने तिब्बती भाषा में किया था उन अनुवादकों में से एक थे नौवी सदी के रिंचिन जांकपो उनकी उननीसवी पीढ़ी के वनशज आज की मठ के प्रमुख हैं क्योंकि मुझे रिंचिन जांकपो का अवतार माना जाता है इसलिए मेरा फर्ज है कि मैं इन इलाकों में बहुत धर्म का प्रचार करो रिंचिन के साथ मठ में 300 भिक्षू रहते हैं भारत के हिमाले क्षित्र में सबसे ज्यादा भिक्षू बनने का असली मकसद था अपना विकास करना खुद पर नियंतरन रखना सीखना हमेशा खुश रहना और सबसे जरूरी बात यह है कि अपने इस समाज की सेवा करना मौसम अच्छा होते ही नौजवान भिक्षू चर्चा सत्र के लिए जमा होने लगे पाठ्यक्रम वही पुराना है महात्मा बुद्ध की शिक्षाओं यानि धम्म पर अमल करना सीखना धम्म की प्राप्ति के लिए भिक्षू मानविय कश्टों से उपर उठकर महात्मा बुद्ध के उपदेशों का प्रचार करके उन्हें मजबूत बनाते हैं पत्थर काट कर बनाए गए इन ककशों में ये भिक्षू अपनी सबसे बड़ी शकती मन की शकती को साधते हैं ये कई साल तक साधना करते हैं ताकि सच्चे साधक बन सके और जो अगले स्तर तक पहुर्च जाता है उसे एक निजी ककश मिलता है ये सिलसिला कई साल तक चलता है शायद इसी वज़े से उस भिक्षू की ममी भी मिल पाई है आज भी वो ममी ग्यू गाउं में रखी है वहाँ लोग उनमें गहरी श्रद्धा रखते हैं DNA जाच से पता लगा कि ममी करीब 500 साल पुरानी है और कमाल की बात तो ये है कि ममी के दांत, नाखून, उसकी तवचा और सिर के बाल आज तक सुरक्षित हैं उनकी लाश पर भपुन जमने लगी थी इसका मतलब है कि उस पर रेजिन कोटिंग नहीं की गई थी मिसर की ममीज की तरहा इस ममी पर रसायनों का लेप करके उसे कृत्रिम तरीकों से संरक्षित नहीं रखा गया था सवाल है इतनी सही ममी बनी कैसे उसका जवाब आज तक नहीं मिला लेकिन कुछ लोग मानते हैं वो एक बहुत भिक्षू थे और अपने जीवन काल में ही उन्होंने अपनी ममी बनाने की प्रक्रियाश शुरू कर दी थी स्थानिय लोगों के मुताबिक उनका नाम था सांगहा टेंजिन वो स्वयम को जीवन मृत्यू के चक्र से मुक्त करना चाहते थे अपनी छोटी मूटी जरूरतों का त्याग करने में उन्हें महीनों लग गये होंगे जैसे की भोजन प्रक्रिया शुरू हो गई थी उनके लिए अपना भौतिक शरीर त्यागने की प्रक्रिया बड़ी ही लंबी रही होगी कुछ स्रोत इस सरफ भी इशारा करते हैं कि उस जमाने के भिक्षू अपने शरीर का तापमान नियंतरत रख पाते थे उनका हार्ट रेड भी आम लोगों से बहतर होता मगर हाँ काम सच में बहुत ही मुश्किल था टेंजिन सांगा की ममी ने कई सवाल भी खड़े किये क्या वो इकलौता मामला था या उस जमानी की एकाम प्रक्रिया थी सन 1975 में ममी मिलने के बाद से ग्यू की ममी ने इस पिती को और भी रहस्यमय बना दिया है भिक्षूं से भरे इस पहाड में कई रहस्य भी चिपे हैं